तो फाइनली गाइज 20 दिन 11 गंटे और 45 मिनिट के बाद आज जाकर हम जा रहे हैं मार्केट इतने दिनों से घर पे रहे रहा के हो चुके हैं बोर और मार्केट भी ऐसा नहीं है के घोमने जा रहे हैं कुछ ग्रोसरी वगरा लेकर आनी है तो छे दिन हो गया लास्ट वीडिय जाए कि क्या कुछ चल रहा है मार्केट में और रोड्स के उपर और क्या कुछ हालात है भी फिलान यहां पदंपूर के तो चलिए चलते हैं वी कैननोट कॉंप्रिमाइज सेफ्टी एंड प्रोटेक्शन फ्रॉम कोविड-19 सो उसके लिए जितने भी प्रेकोशन होंगे वो सब हम लेंगे एंड हैलमेट को काफी टाइम से लग बग एक महिने से यूज नहीं किया तो पूरा डस्ट से भरा पड़ा है सब से इंपोर अब यहां पर कोई नहीं दिख रहा है सो आज है 21 दिन और 20 दिन के बाद हम घर से बाहर निकले हैं रोड पे वो भी थोड़े असेंचल आइटेंस वेगारा लेने के लिए और पदमपूर से थोड़ा ही पीछे हैं सो देख सकते हैं आप कोई भी नहीं दिख रहा है काफी क अब लोग है इस ताइम रोड पे एंड नहीं पूरी प्रोटेक्शन के साथ निकलाओं तो जो अभी मैंने फूर स्लीव के शोट वगरा पहन नहीं है पूरी शूस वगरा गैट पूरा रेडी होके ही निकलाओं और जैसे घर पहुंचुगा ये वाली कपड़े मैं साइड मैं रख दूगा तो इनको दोबारा यूज नहीं करूँगा इनको वोश करने के लिए डारेक्ली डाल दूगा सब्सक्राइब देख सकते हैं आप सड़के बिल्कुल खाली है कोई भी यहां पर अभी फिलाल मेरे को नहीं दिखाई दे रहा है और आगे पुलिस वाला ने स्टॉप भी लगा रखा आई तिंक देखते हैं रोकते हैं या नहीं हैर यू कें सी एंट्रोंस पर यहां पर ब मार्केट फुल रहती है अभी आपको कोई भी नहीं दिख रहा है लगबग दुकाने सारी पड़ी है देख सकते हैं अशेंसल्स आइटम्स वाली ही जो दुकाने हैं जहां से आप राशन वगारा लेजा सकते हैं वहीं खुली है इस टाइम और बाकी पूरा मार्केट तो यहां पर यह आलमास्ट नॉर्मल डेज पर सारी शोप्स खूली रहती है और इस साइड में फास्ट फूड की यहां पर स्ट्रीट फूड मिलता है फास्ट फूड तो कोई भी यहां पर दिखाई नहीं दे रहा है और ऑनली फोर यहां पर यह एच्ट डिफ सी बैंक है यही इुड़ है बाकि यह इधर दूद वगिर अमिल रहा है यह उपन है बाकि सारा मार्केट बंद सारी शौप्स बंद आप देख सकते हैं यह दानमंडी वाली जो रोड है वे वाली है जो नहीं धानमंडी की तरफ जाती है यह इधर सुनर फिटनस बोडी जोन है यह अपना जिन है यहां पर मैं आता हूं अकसर और अभी लग लग महीना हो गया यह बंद पड़ा एक महीने से इस वन इस हॉस्पिटल एंड सिरियसली गाइज इतने बूरे हलात मैंने आज तक कभी नहीं देखे मार्केट के सारी शॉप्स वगरा क्लोज पड़ी हैं मैडिकल स्टोर्स जो हैं वही ओपन है सो काफे बूरा भी लग रहा है कंडिशन्स को देखकर और काफी दिनों बाद राइड पे निकले हैं तो कुछ थोड़ा सा अच्छा फील हो रहा है बट सिच्वेशन्स इतने बूरे हैं अभी सामने टोल बूत हा रहा है तो यह भी पूरी तरह से खाली पड़ा है यहां पर भी आपको कोई नहीं देखने को मिलेगा एक दो पुलिस वाले ज़रूर खड़े हैं यहां पर बट टोल बूत की बाद करें तो बंद पड़ा है पूरा करें दो फैलिए एड़ आप अर कंडिशन काफी खराब है भार मार्किट में तो जिस शोप से मैं समान लेने गया था वहां पर क्या सिंता की भार रांव्स लगा रखे थे तो ज्यादा भीड होती है तो लोग वहां पर दूर दूर डिस्टैंस बना के खड़े होते हैं जि के बाद फिर कंटिन्यू करते हैं जैसा कि अभी ज्यादतर लोग क्या है घरों में बैठ के इंजोई कर रहे हैं अराम से नेट्फिक्स देख रहे हैं गेम्स वगएरा खेल रहे हैं तो इसी बीच हमने क्या किया यूटिलाइज करने के लिए टाइम को एक अच्छा सा किच पूद्स और वेजिटेबल्स मैंने वहाँ पे ग्रोग की है तो अभी मैं उन्हें हार्वेस्ट करने जा रहा था तो सोचा क्यों ना आपके साथ इस चीज़ को शेयर के जाए तो चले चलते हैं तो गाइस आज यू कैन सी पीछे यहाँ पर मैंने लगा रहे वेजिटेबल एंड जो लेयर फार्मिंग का मैथड होता है उसका एक यह छोटा समय ने यहाँ पर मॉडल देयार किया है तो देखते हैं इसमें कैसा प्रोडक्शन निकलता है और अभी ना यहाँ पर ये कद्दू के पोदे लगे हो हैं तो मैं इन्हें काट रहा हूं अभी हार्वेस्ट करके गर पे लेके जाऊंगा इसके सबसे बैस्ट बात यह रहती है कि इनका जो टेस्ट है ना इन वेजिटेबल का जो अपने हाथ से ग्रो करते हैं और गेनिकल आती है कि अपर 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 जादा तर लोग और गेनिक फार्मिंग इसलिए नहीं करते क्योंकि उनका मानना है कि जो प्रोडेक्शन आप वो काफी कम होता है और फ्रूट का साइस वह भी कम आता है बट यहां पर आप देख सकते हैं यह दो से तीन दिन के अंदर इतने मैचूर हो चुके हैं यह कद्दू तो साइस भी काफी अच्छा मिल रहा है एक से दो दिन के गैप के अंदर मैं हर्वेस्टिंग कर पा रहा हूं तो काफी अच्छे से वेजटेबल्स ग्रो होती है ऐसा नहीं है बट इनकी थोड़ी सी केयर करनी इवनिंग में एक दो घंटे इवनिंग में एक दो घंटे मॉर्निंग में मैं आपे लगाता हूं और उसका जो रिजल्ट है वो आप देख सकते हैं मेरे पीछे सो यह था काई जाज का व्लोग होपस आपको काफी पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो लाइक करके ज़रूर जाएं और साथी साथ इन फ्यूचर बीची तरह काफी सारे वीडियो में लेके आता रहता हूं सो मेक शोर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए रसी 17 व्लो दलेते हुए जाए हिंद जाए बाराज